iphone 14 के लॉन्च के बाद से ही apple कंपनी ने कई बड़े फैसले लिए हैं। apple ने iphone 14 के रिलीज़ के बाद से ही iphone 11 और iPhone 12 मिनी को अपने ऑफिशियल स्टोर पर बेचना बंद किया है। इसके अलावा apple ने एक और बड़ा फैसला भी लिया है जिसे मार्केट में हलचल मची हुई है। दरअसल apple iphone 14 pro और iphone 14 Pro Max को लोकप्रिय बनाने के लिए apple ने iphone 13 Pro और iphone 14 Pro Max को भी बंद करने का फैसला लिया है। apple ने iphone 14 मिनी को लॉन्च नहीं किया है और iPhone 12 मिनी को अपने ऑफिशियल स्टोर पर बेचना बंद कर दिया है। ऐसे में iPhone 13 मिनी ही एक ऐसा मिनी iPhone है जिसकी अब apple द्वारा सेलिंग की जा रही है। वैसे apple के लिए अपने स्मार्टफोन के प्रो और प्रो मैक्स मॉडल को बंद करने का ये कदम कोई नया नहीं है। इससे पहले भी apple ने अपने नए फ़ोन के लॉन्च होने पर ऐसे ही फैसले लिए हैं। हालांकि इस बार apple के नए मॉडल्स में अहम बदलाव भी देखने को मिलेंगे। जैसे आपको iphone 14 में 6.1 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। और बात करें इसके कैमरे की तो इसमें आपको डुअल कैमरा 12 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। apple ने इसकी बेहतर परफॉर्मेंस के लिए इसमें लेटेस्ट चिप सेट यानी कि apple का A fifteen bionic chip set with छः जी बी रैम के साथ दिया है। लोगों ने सेल के दौरान iPhone 11 की जमकर ख़रीदारी की थी। apple ने इन आईफोन्स मॉडल्स को बंद कर दिया तो इसका ये मतलब नहीं होता कि अब आपके लिए इस फ़ोन को ख़रीदना मुमकिन नहीं है। इस बात का मतलब ये होता है कि कंपनी अब लेटेस्ट मॉडल पर ज़्यादा ध्यान दे रही है। आप थर्ड पार्टी रिटेल स्टोर से इन iPhone मॉडल्स को अभी भी खरीद सकते हैं। यदि आप इस फ़ोन को ख़रीदते हैं तो सबसे अच्छी और फ़ायदे वाली बात यह है कि इन मॉडल को डिस्काउंट के साथ बेचा जाएगा। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी apple के आने वाले नए iphone 14 की। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।